कि सबसे पहले सामुविक तोर पर औरीशा के रेल हादसे को लेकर हम सबने प्रात्ना किए मैं दुबारा अपने तरफ से दांजली देता हूं पीड़ित परिवारों के प्रति समिधना बेक करता हूं कैसा मंजर हमें देखने को मिल दा है कि लोग आपदा को भी अफसर्ब की तोर पे देखते हैं जब दुरगटना होती हैं तो मानुविय भावनाय निकल के आती हैं गम का विशे हैं दुखदाई माहोल होता है सरकार सुविश्चित करें कि ये गटना क्यूं हुई तकनीकी तोर पे सरकार की सामुईक जिम्मेदारी होती है कैबिनेट के एक मंत्री के जिम्मेदारी नहीं होती कि बीस साल में सबसे बड़ी दुरगटना रेल की सैखड़ लोग मारे गए कितनों का भी उप्चार चल रहा है गंबीर हालात में जवाब देए सामुईक तोर पर पूरे सरकार की बनती है सरकार सफाई दे सरकार ये सुमिश्चित करें कि दुबारह ऐसी गटना है कहीं देश के किसी कौने में ना हो पाए पहले तो ये मांग इस मंच के माद्यम से करना चाहता हूँ बहुत सम्वानित हमारे मंचा सीन उप राजपाल राजपाल रहे चोदी सत्पाल जी भी हाँ मौझूद है जिवाने बहुत मुखर होके हमारे बेहन बेटियों की आबरू की रक्षा की बात कहिए और आपको आवान किया है जिनके आवान पे आप इतनी आप बड़ी संख्या में पहुचे हैं मैं आपको ये भी याद इला दू कि सत्पाल मलिक जी जब वो मायत यागी कांड हुआ था जिसने उत्तर भारत में लोगों को लोगों के दिलों को देलाने का काम किया तब सरसमाज के लोगों ने फैसला लिया कि ये हमारी बेटी और उसके उस अत्याचार के खिलाफ जेल भरो मुवमेंट अंदोलन की शुरुआ चोई साब ने की तो संगर समीती का ध्यक्स भी चौदी चरंज सिंग जी ने सत्पाल मलिक जी को बनाया था और जिस दिन चोदी चरंज सिंग जी ने बायत त्यागी कांड की विरोध में गिरिफतारी दी थी उस दिन उनके साथ गिरिफतारी देने वाले भी सत्पाल मलिक जी थे तो यह बिल्कुल सही बात है कि आज फिर दुबारा वो ही लड़ा ही आई है और आपके मार्ग दशन में यहां इस समर्थर पंचायत में उचित फैसले लिए जाएंगे किसानों के नेता गुर्णाम सिंग जी की भी मैं सराना करना चाहता हूँ उन्होंने पहल की लड़ाई को हम सब की है लेकिन उन्होंने निमंतरन दिया सब को कहा इंतजाम किये बहुत सासिव एक्ति हैं संगर्स बहुत किये हैं उन्होंने यहां तक पहुशने के लिए किसानों के लिए किये हैं अपने लिए नहीं किये मैं उनको कहूंगा कि लेहरों से डरके नौका पार नहीं होती कोशिस करने वालों के कभी खार नहीं होती है कि उन्होंने आप ही मुझसे पूर्म में मूल मुद्दों की भी बात कि बिल्कुल सही बात है एक राष्ट्र चरित्र पे भी हमें सोच विचार करना है कि हमारे देश का चरित्र क्या रहा है क्या संसकार रहे हैं हम किस ओवर चलना चाहते हैं आप याद कीजिए जहां एक तरफ केंद की सरकार 9 साल का जसन मना रही है क्या 9 साल पहले भी देश में ऐसा महौल होता था कि जब किसी के खिलाफ जो पीड़ा है उसकी पीड़ाओं के विरोध में कोई अपनी बात रख रहा है कोई पीड़ित है उसके खिलाब ऐसा महोल बना दिया जाता है कि उनकी जातियों की तलासिय हो रही है। नौ साल पहले कभी ऐसा माहूल था कि कोई रेप का आरोब किसी भी लगे और उसका बचाव के लिए लोगों को जुटाया जाए। कश्मीर में आपने होते देखा गुजरात में सजाव्याप्तियों को उनके अच्छे चरित्र के कारण जल्दी छोड़ दिया गया है। उन नाओं जिले में उत्तर प्रदेश में हमने यही कांड होते देखे हैं हातरस में बेहत गरेब परिवार जो रात रात घर वालों को आखरी दर्शन नहीं करने दिये चिता पे जबरदस्ति प्रशासन के लोगों ने उनको चला दिया। उस प्रदवर को भी न्याय नहीं मिल पाया है। उन्होंने भी बहुत संगर्श कीए। उनके लिए बचाथ किने जब कोई सामने आये समाज के लोग, तब भी बता आ गयाने। यह तो जातियों पभी से हैं यह फ़लाना हुabbाना उच जातीसे हैं उसी तरह से पहलवानों के साथ इनकी कोशिच रही है पहले शुरुबाति तौर पे हैं पहले ही दिन से इनकी साजी से शुरू हो गई कि इन्होंने यहां तक कहा कि यह खेल संग की लड़ाई है कुष्टी संग की लड़ाई है कि हर्याना के लोग कुष्टी संग में ज्यादा है यूपी के लोग कुष्टी और पहलवानी में कम हैं और कुष्टी संग में संग अठन में यूपी के लोगों की हटाने के लिए य पहले तो मैं आपसे पूचता हूं हम सब यहां यह भी जानते हैं कि भारत की समाज की क्या स्थिति हैं हम अभी भी बहुत चीज़ें बदल गई लेकिन अभी भी पूरुष प्रदान देश है एक तरफ हम धर्ति को मा मानते हैं ब्रह्मपुत्र नदी को जो विराठ विशाल नदी है उसको छोड़ करके देश की सारी नदियां हैं वो उनको स्त्रीलिंग हमने दिया है इसलिए दिया है कि जीवन का रूप है सबके घर में बेटिया हैं सबके घर में बहन हैं सबके घर में माता हैं सबके घर में बुआ हैं मोजी हैं बिना मात्र शक्ति के जीवन संभब नहीं हैं लेकिन फिर भी हमारे देश में बराबरी नहीं गैर बराबरी बढ़ती जा रही है और इस देश में महोल ऐसा है कि कई कि महिलाओं के साथ जब उनके साथ ऐसे कृत होते हैं वेख खुलकर अपनी सिकायद के नहीं रख पाती हैं उन्हें नयाय की उम्मीद नहीं होती समाच से भेर अपने को शर्मिन्दा महसूस करती हैं अपने आपको दोस्त देती हैं अंदर अंदर घुड़के बर जाती हैं वह बाहर अपने जुबान पर बात नहीं ला पाती कि उनके साथ क्या हुआ और यहां इतनी भादूर हमारी महिलाएं हैं कई महिलाओं ने आगे आके सिकायत भी दिवत दर्ज की है सिकायत उनकी दर्ज हो चुकी है देश के सभी लोगों को ग्यात है देश के अखवारों में F.I.R. छप गई है जो अब तक बचाव करने में लगे थे के जोटी मूटी कात कोई इवीड़ेंस नहीं है शिकायत करता हो कि सारी सूचना है आप सबके पास पहुच गई है उनकी पुष्टी भी की गई है अंतर राश्चे रेफरी ने करिया ने करी अंतर राश्रिय अंतर राश्र हमारे जो पतल पे जिन लोगों ने देश के लिए कुरबानिया द यहां बहुत बड़ा सम्मान बहुत बड़ा मेल है मैं यूपी से आज आया हूँ यूपी के उन्जिलों से लोग आपके बीच आए जो नेपाल के बॉर्डर से चलके लोग आ रहे हैं पीली बीत लखिंपूर से आ रहे हैं तो यह मत सोचना हम लोग तो एक ही हैं रोटी बेटी का समाज एक तोड़ पर हर्यान अर उत्तर पर्डेस के लोगों में कोई फरक नहीं है बल्कि उत्तर भारत में एक ही संस्कृती है जो गाउं दिहाद की एक ही संस्कृती भासा बदल जाती है पानी बदल जाता है लेकिन आदमी की नहतिकता हमारा जमीर हमारा जनून हमारी लडाई हमारा खून हमारा डिन एक ही है यह आपको याद रखना चाहिए और फिर भी चुंकि यहां सभी राजनितिक पार्टियों के लोग आए प्रत्निदी आए अपने तरीके से वो साथ भी हैं खेल वाएं इनकी लड़ स्थान में चंडर्शेकर जी आहां आपके बीचा है मैं आया etus विएनट पार्टिय ये नहीं है मैं भी उनसे लगातार बात करता हूं वह भी लगातार बातचीत कर रहें वह भी लगातार चिंतित हैं जंतर मंतर पे भी कई बार गाई और उनके पिता जी नहीं है मुख्यमंत्री रहते खेलाडियों के मान सम्मान के लिए बहुत प्रयास किये और खेल नीती में भारिक बनाई थी फिर भी अगर कोई आरोब लगा रहा कि कुष्टी संग की लड़ाई है बेहन बेटियों के आबरू की लड़ाई नहीं है मैं तो उन्हें कहा देता हूं हर्याणे वाले भी पीचेट जाओ और यूपी वाले भी पीचेट जाते हैं एक देश में एक प्रतिवाशाली जा रहे हैं उस बात पर क्या मतलब अनुबातों से मैं सार्दिनिक तोड़ पर कह चका हूं आर इस मंद से फिर कहता हूं यह को राजनीतिक लड़ाई हमारे आपस की जगड़े की लड़ाई की बात नहीं है मैं अपने पार्टी का राश्ट्रे अधर्स हूं लेकिन राश् राजस्वा की सीटबाद में मैं पहले भाई हूं अपनी बहनों का इन प्रेवानों के साथ है लगा है कि मांसम्मान के लिए जीता है आदमी इतन बहुत गरिवार आदमी बहुत कमजोर आदमी के पास कुछ नहीं है देने को वो भी उसके दर्वाजा को यहाता है दिल ख़ू देता है उसके लिए पूरी लड़ाई मांसम्मान की है हैं ऑजे समाज में अगर समाज में हम जीवन समाज और सब्बेशु माज का हिस्टा हैं आप जानते हैं puisque हमारे शरीर में आपने आपको ठीक करने की एक स्क्ति होती है उसक्ति की सीमाएं होती है जिएदा बड़ा गहार लगिया तो आपको उपचार कराना पड़ेगा लेकिन आपके शरीर के अंदर भी वो शक्तियां हैं कि जब कुछ कीटानू आता है तो उसका वो मकाबला करती है उसी तरह जीवन्त और सब्वे समाज के अंदर भी खूबी होती है कि समाज के अंदर जो रोग है कुछ लोग एक मामूली व्यक्ति के भक्ति में इस तरह वलीन हो गए कि उनके नजर में ब्लेजबुशन शरन और अजेर चेनी के नजर में जो पबिलिक के नजर में वह दोसी हैं उन्हें वो क्लीन बताते हैं जिस देश को अजाज करने के लिए भारत मा की कल्पन अंगारे लेके आये हो और या मंचों से बात कही गई फैसलों की आप सब ने हाथ खड़े करके कह दिया कि मंच जो भी फैसला लेगा पहलवान जो भी फैसला लेंगे हम उनके साथ तो यह बहुत बड़ी बात है मैं आपको धन्यवाद देता हूं यह हमारी लड़ाई आपकी लड़ाई है और यह कोई भारवाला को दूसरा नहीं लड़ेगा घर के बड़े आप लोगो फैसले भी आप लोगों को लेने जो भी पहलवान नीती बनाएंगे और उसमें हमने के साथ हैं वह अपने आपको कमजोर ना महसूस करें उत गाहों की जो आवाज है जो पंचैज की गोंज दिल्ली तक पहुंसनी चाहिए तो यह प्राकृतिक चीज होती है कुछ चीज बड़त हासिल करती है फिर अपने आप जनता उसे देखती है परकती है पैचानती है फिर उससे अलग हटना शुरू कर देता है जो अंद्भक्त जो एक वो था कसर रही थी वो कसरन उन्हें दूर कर दी है जिस व्यक्ति ने 2016 में जब मेडल जीता साक्षी के लिए ट्वीट किया और यह कहा था कि रक्षा बंदन के दिन देश की बेटी ने मेडल जीता है जिस व्यक्ति ने विनेस फोगाट को बुला कर का विनेस तुम म सब्सक्राइम के सदस उनके परिवार के सदस ब्रजबूशन शरंजी उनको दिखाई दे रहे हैं तो सुधार अपने आप आएगा यहां तरह तरह की बात हुई मैं किसी भी आकिरामत फैसले के पक्ष में नहीं रहूंगा जब बड़ी चड़ाई करनी होती है एक लंबी चटान है और हम नीचे हैं हम लोग अभी कमजोर हैं अभी हम संगटित नहीं हमारे अंदर बहुत बिखराव हैं जाद पात के नाम पर धर्म के नाम पर बहुत रोग हैं जिने हमें आटाना है बसना है जिन चीजों से तो में देखनाों को अपनी शक्तिवन को संगेत करना एकाप लोग आगे बढ़ना और देहरे के साथ आगे बढ़ना होगा यह अब शर्कार जियाए और आपे हिट में सरकार नहीं है कि अ iss सरकार की नीती है तक अपनी आघ जानमूच कर इन्होंने बंद रखी हैं जब इन्हें आपकी जुरुत होती है आपको बगल में रखकर इन्हें को लाब दिखाई देता है तो बिना नहोता दिये आपको हाथ पकड़के लाते हैं आज जब आपको इनकी जरुवत है तो आपको आपने इनकी तरफ हाथ बढ़ाया तो देख नहीं रहे आपके आशू के तरफ इनकी निगाह नहीं जा रहे तो पहलवानों को भी रैडियो होना होगा लंबी लड़ाई हो सकती है लेकर यह नियाय संगत लड़ाई है कोई भी चीज जो इमांदारी से की जाती है पूरा दिन लगा के की जाती है उसमें आप हार नहीं सकते हो यह देश पूरा देश आज खड़ा हो गया आपके साथ आज वो खुल के आगया आपके लिए मैदान में यह हमारी लड़ाई साजी लड़ाई है मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि जिस संख्या में यहां लोग आए देख लीजिए पंचायते और भी होंगी और आपने जो सुझाव रखा वो मुझे कुछ समझ में आया जो बलकिस प्रतियक कारिकरता कहीं भी होगा कारिकरम जो आप आवान करोगे पूरा अपनी पूरी ताकतों के साथ उसमें लगेंगे और सहीयोग करने का काम करेंगे